नमस्कार, आप सभी को स्वागत करता हूं गुरुकुल the awesome knowledge channel में। आशा करता हूं आप सब स्वस्थ हैं और आप लोगों की आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही है। बहुत बहुत धन्यवाद। जिस प्रकार से आप लोग मुझे सपोर्ट करते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हैं। क्या आप जानते हैं कि ऐसा एक मंत्र है जिसकी जाप से आपकी नवग्रहों की जो गलत परिणाम यानी नवग्रहों की जो गलत फल मिल रहा है वो पूरी तरह से समन हो सकता है, अगर आपके कर्म अच्छे हों तो। मैंने बहुत बार आप सभी को कहा है कि नवार्ण मंत्र, नवार्ण मंत्र के बारे में मैंने रहस्य उजागर किया है कि नवार्ण मंत्र किस प्रकार से काम करता है, आपके जीवन में कैसा कैसा परिवर्तन करता है। वैसे तो हर कोई नवार्ण मंत्र का जाप कर सकता है, इसके बारे में बहुत सारे वीडियो मैंने बनाया है, लेकिन मुझे बहुत सारे सवाल ये आते हैं कि आचार्य जी क्या नवार्ण मंत्र की जाप से नवग्रहों की जो दशा होती है, क्या उस दशा से हमको थोड़ा बहुत लाभ मिल सकता है? जी हाँ, लाभ मिल सकता है। अगर आचार्य जी लाभ मिल सकता है तो कितना जाप करें, कितना माला जाप करने से नवग्रहों की जो दशा है वो धीरे धीरे समन हो जाएगा और हमारे ज़िंदगी में हमको बहुत सारे अच्छे फल मिलेंगे और बहुत सारे लाभ मिलेंगे। देखिए, मैं आप सभी को एक बात कहूँगा कि नवार्ण मंत्र में जो शक्ति है उसकी व्याख्यान नहीं किया जा सकता, उस शक्ति की आपको परिचय भी नहीं किया जा सकता। फिर भी मेरी तुच्छ ज्ञान से आप लोगों के लिए जो मुझे मिला है उसी में से मैं आपको हमेशा ये कहता रहता हूँ कि नवार्ण मंत्र की जाप से आपकी नवग्रहों की भी जो दशा है उस समन हो जाएगा। लेकिन क्यों नहीं होता है? आप ये सब कहते हैं कि हम नवार्ण मंत्र का निरंतर जाप करते हैं, कोई कहता है सौ माला करता है, कोई कहता है दो सौ माला, कोई कहता है तीन सौ माला, फिर भी आपके जीवन में परिवर्तन क्यों नहीं होता है? इसका ये उत्तर है कि नवार्ण मंत्र जब आप जाप करते हैं, आपने जितने भी सारे पाप कर्म किए हैं उसकी ऊर्जा पूरी तरह से उस पाप कर्म को काटने में लग जाते हैं। यानी आप अभी अभी आध्यात्म में आए हैं, उससे पहले आपकी जीवन पूरी तरह से अलग था, उस जीवन में आप क्या क्या करते थे पता नहीं था, चाहे वो मैं हूं चाहे वो कोई दूसरा इंसान है। जब हमारे कोई दशा महादशा आता है, हम किसी से सुनकर ये करने के लिए बैठ जाता, आप बैठ जाते हैं। एक बार एक आप ही मान लो कि मेरी कोई वीडियो आपने देखा और आपने ये करने के लिए बैठा, उसके बाद आपको क्या लगता है कि आचार्य जी ने तो ये कहा कि इसकी जाप से मन को शांति मिलेगा, लेकिन सब कुछ गलत क्यों हो रहा है? देखिए, इंसान की कर्म ही उसकी भाग्य को बदलता है। जैसा भी कर्म करेंगे आपको उसी प्रकार से फल मिलेगा और अच्छे कर्म का अच्छा फल मिलता है, बुरे कर्म का बुरा फल मिलता है। दुनिया में आपको नीचा दिखाने वाले बहुत मिलेंगे, दुनिया में आपको आगे बढ़ाने के लिए बहुत मिलेंगे, लेकिन आपकी कर्म ही आपको नीचा कर सकता है या फिर ऊपर उठा सकता है। ये आपकी कर्म के ऊपर पूरी तरह से डिपेंड करता है। इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है कि नवार्ण मंत्र में आपको पूरी तरह से शक्ति मिलेगा, लेकिन नवार्ण मंत्र के ऊपर आपको भरोसा जरूर रखना है।
तो क्यों काम नहीं करता है? पॉइंट टू पॉइंट मैं आपसे बात करता हूं कि मान लो कि आपने कुछ ऐसे गलत काम किया है जिसके वजह से आपकी कुंडली में केतु खराब हो गई या फिर बृहस्पति खराब हो गए या फिर कोई दूसरे ग्रह खराब हो गए जो आपको बार बार खराब फल दे रहे हैं। लेकिन आप जब कुछ पुण्य काम करते हो, आप जब अच्छे काम करते हो तो वो ग्रह धीरे धीरे ठीक होने लगते हैं। मंत्र जाप के साथ आपको काम करने की जरूरत है, जो कि अच्छे काम करने की जरूरत है। लेकिन तब एक इंसान के अंदर एक प्रकार की बदलाव आ जाता है कि भाई मैं काम तो कर रहा हूं लेकिन मुझे फल क्यों नहीं मिल रहा है। क्योंकि आज मान लो कि आप सिचुएशन आज बहुत ही खराब है, आपने नवार्ण मंत्र का जाप अनुष्ठान शुरू कर दिया, आपकी जीवन में परिवर्तन तय है, परिवर्तन हो रहा है, उसके बाद ही पुनः आप वो बुरे कर्म करने लग जाते हैं तो आपको कर्म का फल भोगना पड़ेगा और नवार्ण मंत्र का जितना भी आपने जाप किया है वो व्यर्थ है, जरूर व्यर्थ है। क्योंकि आप ये कहोगे कि भाई तो मैंने 200-200 माला करके एक साल तक किया तो को, कोई लाभ नहीं। देखिए, आपने अच्छे कर्म, आप जब अच्छे कर्म करेंगे तभी जाके आपकी जो मंत्र ऊर्जाएं हैं, मंत्र जाप है, वो आपके लिए लागू होता है, काम करता है। अगर मंत्र जाप करके भी वैसा होता है कि इसको कहा जा सकता है कि जैसे आपने कभी देखा होगा कहीं पे सरोवर बहुत है और कहीं पे जंगल में बहुत सारे हाथी आते हैं और पानी पीते हैं, घूमते हैं फिरते हैं, फिर वो जाके धूल में ऐसे ऐसे बैठ जाते हैं, तो क्या फ़ायदा? आप सरोवर जाते हो, नहाते हो, अपना पाप काटते हो, फिर जाके आप वही गंदगी में बैठ जाते हो, तो ये कैसी बात हुई? उसी प्रकार जैसे हाथी के जैसा स्नान करके क्या फ़ायदा कि जब आप देखते होगे, बहुत सारे आपने देखा होगा डॉक्यूमेंट्री में, जैसे कोई हाथी बाहर में खड़ा है और सरोवर जा रहा है, खेल रहा है, फिर आके वही जो होता है मिट्टी धूल उसी में लिपट जाता है, तो क्या फ़ायदा आपको नहाने का, वही गंदगी आपके अंदर आएगा। इसीलिए नवार्ण मंत्र में इतना शक्ति है कि वो आपकी नवग्रहों की जो दशा है उसको बदल सकता है अगर आप अच्छे कर्म करते हो। अगर आप अच्छे कर्म नहीं करते हो तो नौ माला छोड़ के अगर नौ सौ माला भी जाप करोगे तो कोई फायदा नहीं होगा। चलिए बहुत जल्द ही इसके बारे में बता देता हूं कि नवग्रहों की नवग्रहों की बाधा को समन करने के लिए आप किस प्रकार से जाप करें। देखिए, नवग्रहों की बाधा को समन समन करने के लिए पहले आप महादेव जी को गुरु रूप में वर्ण कर सकते हैं और उनको ये आप पूरी तरह से विश्वास के साथ उनको कह सकते हैं कि हे महादेव, आज से आप मेरे गुरु हैं, मैं आपके शिष्य हूं और आज से ही मैं नवार्ण मंत्र का नौ माला जाप शुरू करूंगा। मेरे नवग्रहों की जो भी दशा है उसको आप धीरे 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 मेरे जीवन में अच्छा ही अच्छा चीज़ वापस लेकर आए और आप संकल्पबद्ध हो जाए कि मैं अच्छे कर्म करूंगा। आप देखेंगे आपको कोई रत्न, कोई कुछ भी कुछ भी पहनना नहीं पड़ेगा, आपकी धीरे धीरे सारे ग्रह आपको पॉजिटिव रिजल्ट देंगे। इसीलिए अगर आपने कोई बुरे कर्म किए हैं और नवार्ण मंत्र का जाप कर रहे हैं, या फिर पूर्व जन्म की कोई ऐसी पाप है जो इस जन्म में भी आपको परेशान कर रहा है, या फिर आप जाने अनजाने में कोई गलत काम कर चुके हैं, तो पहले आपका जो नवार्ण मंत्र है वो क्लीनिंग प्रोसेस में आपको पूरी तरह से क्लीन करेगा। पूरी तरह क्लीन करने के बाद आपकी जीवन में परिवर्तन होना तय है, कोई बदल नहीं सकता। तो तो ये एक ऐसा मंत्र है, नवार्ण मंत्र एक ऐसा मंत्र है जो आपकी जीवन को पूरी तरह से बदलने में समर्थ है और आपकी जो है नवग्रहों की जो दशा है उसको पूरी तरह से जो गलत जो आपको फल मिल रहा है वो उसको समन करना करेगा ही करेगा। इसीलिए आप नित्य नौ माला नवार्ण मंत्र का जाप करें, अपने जीवन को मंगलमय मिले। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करिए और ऑल नोटिफिकेशन सेट करिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता ही जाए। जय माता दी।